दोस्तों, हमारे फेवरेट कार्टूनिस्ट सतीश आचार्य जी का एक कार्टून काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है, जो उन्होंने मोदी जी के अच्छे दिन को एक्सपोज करते हुए बनाया है। सबसे पहले तो आप लेफ़्ट साइड से देखें 2014 का पोजीशन, एक आम आदमी जो है वो काफ़ी अच्छे कपड़ों में दिख रहा है, यानी शायद मिडिल क्लास से अच्छे पोजीशन में वो लग रहा है। वो अपने ऊपर मोदी जी को उठाया हुआ है, कंधों पे बिठाया हुआ है और मोदी जी उसे अच्छे दिन की आस दिखा रहे हैं। वो अपने कंधों पे बिठा के मोदी जी को धीरे धीरे 2018 तक लेकर आता है। अब मोदी जी वहाँ से फिर से नई आस दिखा रहे हैं अच्छे दिन की, लेकिन यहाँ पर उसके कपड़े देखिए, थोड़ा सा इंशर्ट उसका जो है वो निकल चुका है, यानी कुछ हद तक वहाँ पर उसकी परिस्थिति ख़राब हो चुकी है। फिर धीरे धीरे और आगे वो बढ़ रहे हैं, 2020 तक वो पहुँच गया। तो 2020 के आते आते उस आदमी के जो कपड़े हैं पूरी तरह से बदल चुके हैं, मतलब एक भिखारियों के कपड़े जैसे फटे कपड़े हो चुके हैं। और फिर से मोदी जी vishwa guru की आस दिखा रहे हैं। तो वहाँ पर 2020 से लेकर और 2022 तक वो आदमी मोदी जी को लेकर आता है और यहाँ तक आते आते बेचारे के <laughs> पूरे कपड़े उतर जाते हैं और वो कंगाल फ़कीर बन जाता है। और मोदी जी यहाँ पर काफ़ी मोटे हो चुके हैं, 2047 की आस दिखा रहे हैं उसे। तो ये जो दर्शाया है अच्छे दिन को लेकर सतीश आचार्य जी ने कि कैसे एक आम आदमी 2014 से जो कि मिडिल क्लास और अच्छे कपड़ों में था, वो 2022 के आते आते कैसे कंगाल और भिखारी बन गया और मोदी जी खुद भी मोटे हो गए और उनका झोला भी भर गया, लेकिन अभी भी वो अच्छे दिन और vishwa guru बनने की आस दिखाकर आम आदमी के कंधे पे बैठ के चले जा रहे हैं। तो ये अच्छे दिन को एक्सपोज करते हुए काफ़ी अच्छा कार्टून बनाया है सतीश आचार्य जी ने। लेकिन दोस्तों, मुझे लगता है अगर जनता इस बात को समझ भी जाए तो भी मुझे लगता है इलेक्शन के आते ही मोदी जी तो फिक्स है, इलेक्शन में पक्का जीत जाएंगे, क्योंकि जैसे ही इलेक्शन आता है मोदी जी अपने किसी न किसी मुस्लिम नेता से हिंदू मुस्लिम के नाम पे फेक फाइटिंग लड़के इलेक्शन जीत जाते हैं। पहले वो राम मंदिर के नाम पे फेक फाइटिंग लड़ते थे, अभी अगले इलेक्शंस में वो ज्ञानव्यापी मस्जिद को लेकर फेक फाइटिंग लड़ेंगे, अज़ां के लाउड स्पीकर को लेकर फेक फाइटिंग लड़ेंगे। तो अपने मुस्लिम नेताओं से फेक फाइटिंग लड़ने के सहारे वो इलेक्शन जीत जाएंगे और इलेक्शन से ठीक पहले पूरे मीडिया में उसी फेक फाइटिंग को दिखाकर पूरी तरह से इलेक्शन को Hindu Muslim मुद्दा बना दिया जाएगा, जिसकी वजह से अगर इस कार्टून की वजह से जनता जाग भी जाएगी तो भी फाइनल पोजीशन में Hindu Muslim इश्यूज़ में पड़कर मोदी जी को जिता ही देगी। आपको ये कार्टून कैसा लगा सतीश आचार्य जी का? क्या ये सही है जो उन्होंने अपने कार्टून से दर्शाया है? क्या सच में मोदी जी ने आम आदमी के कंधों पे बैठकर अपना झोला भर लिया है? आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। Thank you so much guys.